उन्नीस सौ सत्तासी का क्रिकेट वर्ल्ड कप, जिसको रिलायंस ग्रुप ने स्पॉन्सर किया था, रिलायंस कप उन्नीस सौ सतासी के नाम से जाना जाता है। ये क्रिकेट की तारीख का चौथा वर्ल्ड कप था, जो 8 अक्टूबर से 8 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी तक पहली मर्तबा इंग्लैंड से बाहर मुनक्किद हुआ। इस मर्तबा इस मेगा इवेंट की मेज़बानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हिस्से में मुश्तरका तौर पर आई थी। उन्नीस सौ तिरासी के वर्ल्ड कप की तरह उन्नीस सौ सत्तासी के वर्ल्ड कप फॉर्मेट में भी कोई तब्दीली नहीं की गई थी, सिवाय इसके कि अब 60 ओवर्स फी इनिंग से कम करके 50 ओवर फी इनिंग्स कर दिया गया था, जो आज तक तमाम वनडे मैचेस के लिए मौजूदा मयार है। मुकाबले का फॉर्मेट वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी जैसा ही था, यानी चार टीमों के दो ग्रुप बनाए गए, जिसमें हर टीम को 50 ओवर का मैच दो बार ग्रुप टीमों से खेलना था और दोनों ग्रुप से पहली दो टीमें सेमीफाइनल में पहुंची और दो फातेह टीमें फाइनल में पहुंच जाएंगी। तमाम मैच दिन के वक्त खेले गए और वर्ल्ड कप क्रिकेट टूर्नामेंट की तारीख में आखिरी बार टीमें रिवायती सफ़ेद लिबास में दिखाई दी और रिवायती सुर्ख गेंद का इस्तेमाल भी वर्ल्ड कप इवेंट में आखिरी बार किया गया। आईसीसी के फैसले के मुताबिक टेस्ट का दर्जा रखने वाले तमाम सात ममालिक खुद ब खुद टूर्नामेंट के लिए अहल हो जाएंगे और उन्नीस सौ छियासी की आईसीसी ट्रॉफी की फातेह वर्ल्ड कप खेलने की अहल होगी। इस तरह जिम्बाब्वे ने हॉलैंड को शिकस्त देकर मेगा इवेंट में जगह बनाई। ग्रुप ए में भारत, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और जिम्बाब्वे और ग्रुप बी में पाकिस्तान, इंग्लैंड, वेस्ट इंडीज और श्रीलंका की टीमें शामिल थीं। ग्रुप ए से भारत और ऑस्ट्रेलिया, जबकि ग्रुप बी से पाकिस्तान और इंग्लैंड ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। पहला सेमीफाइनल 4 नवंबर को कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान खेला गया। ये तीसरी मर्तबा था कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल खेल रहा था। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। ऑस्ट्रेलवी बल्लेबाजों ने इनिंग्स की शुरुआत जारहाना अंदाज से की और तेजी से स्कोर किया। डेविड बून ने इक्यानवे गेंदों पर चार चौके लगाकर पैंसठ रन बनाए और ऑस्ट्रेलिया की जानिब से सबसे ज्यादा स्कोर किया। इमरान खान ने पांच ओवर्स में सत्रह रन देकर तीन विकेटें हासिल की। इसके बावजूद भी ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को छह विकेटों के नुकसान पर पचास ओवर्स में दो सौ सड़सठ रन का टारगेट दिया। क्रिकेट के शायकीन और नाकिदीन आज भी इमरान खान के आखिरी ओवर सलीम जाफर से करवाने के फैसले पर तनकीद करते हैं। पाकिस्तानी बैटिंग का आगाज बहुत बुरा हुआ और अड़तीस के स्कोर पर तीन विकेट गिर गए। इमरान खान और जावेद मियांदाद ने मैच को संभालने की किसी हद तक कोशिश की। इमरान खान ने चौरासी गेंदों का सामना करते हुए अठावन रन बनाए, जबकि जावेद मियांदाद ने एक सौ तीन गेंदों पर चार चौकों की मदद से सत्तर रन बनाए और दोनों ने छब्बीस ओवर्स में एक सौ बारह रन की शराकत दारी की। ताहम सात अशारिया आठ सात रन के मतलूबा रन रेट पर पाकिस्तान की सातवीं विकेट गिरी और जावेद मियांदाद आउट हुए। यहाँ मैच पाकिस्तान के हाथ से निकलता चला गया और पाकिस्तान की पूरी टीम दो सौ उनचास रन पर आउट हो गई। पूरे अठारह रन जो मार्क वॉ ने इनिंग्स के आखिरी ओवर में बनाए थे, ये वही ओवर था जो सलीम जाफर ने करवाया था और अठारह रन दिए थे। और किस्मत की सितम ज़रीफी देखिए कि पाकिस्तान को अठारह रन से ही शिकस्त हुई और एक बार फिर फाइनल खेलने से महरूम रहा। दूसरा सेमीफाइनल पांच नवंबर उन्नीस सौ को भारत और इंग्लैंड के दरमियान मुंबई में खेला गया। भारत ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। इंग्लैंड की पहली दो विकेटें उनासी के मजमूई स्कोर पर गिर चुकी थीं, मगर ग्राहम गूच और कप्तान माइक गैटिंग की 117 रन की शानदार पार्टनरशिप ने टीम का टोटल एक सौ छियानवे पर पहुंचाकर टीम की पोजीशन मुस्तहकम कर दी। इंग्लैंड की तीसरी विकेट एक सौ छियानवे रन पर गिरी जब कप्तान माइक गैटिंग बासठ गेंदों पर छप्पन रन बनाकर आउट हुए। इसके फौरी बाद ग्राहम गूच भी दो सौ चार रन के मजमूई स्कोर पर आउट हो गए। ग्राहम गूच ने एक सौ छत्तीस गेंदों पर एक सौ पंद्रह रन बनाए। उनकी इनिंग्स में ग्यारह चौके भी शामिल थे। उनके आउट होने के बाद इंग्लैंड के टोटल में मजीद इक्यावन रन का इजाफा हुआ और इंग्लैंड ने पचास ओवर्स में छह विकेटों पर दो सौ चौवन रन बनाए। भारत की कारकर्दगी आगाज ही से खराब रही। तिहत्तर रन पर भारत की तीन विकेटें गिर चुकी थीं। मिडिल ऑर्डर ने स्कोर कुछ बेहतर करने की कोशिश की। मोहम्मद अजहरुद्दीन ने चौसठ रन भारत की तरफ से सबसे ज्यादा स्कोर किए। अजहरुद्दीन को एडी हेमिंग्स ने एलबीडब्ल्यू किया तो हिंदुस्तान का स्कोर पांच विकेटों के नुकसान के बाद दो सौ चार रन था और उसे आखिरी दस ओवर्स में पचास रन दरकार थे। पांच विकेटें बाकी थीं और ऐसा लगता था कि ये एक बहुत ही दिलचस्प मैच होगा, मगर हिंदुस्तान के बाकी खिलाड़ी स्कोर में सिर्फ पंद्रह रन का इजाफा कर सके और भारत की पूरी टीम पैंतालीस अशारिया तीन ओवर्स में दो सौ उन्नीस रन बनाकर ऑल आउट हो गई। इंग्लैंड में चार साल कबल वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भारत से होने वाली शिकस्त का बदला ले लिया। आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में वर्ल्ड कप का फाइनल इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान खेला गया। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से डेविड बून ने एक सौ पच्चीस गेंदों पर पचहत्तर रन सात चौकों की मदद से बनाए और सबसे ज्यादा स्कोर किया। ऑस्ट्रेलिया ने पचास ओवर्स में पांच विकेटों के नुकसान पर दो सौ तिरपन रन का हदफ मुकर्रर किया। जवाब में इंग्लिश ओपनर टिम रॉबिन्सन पहली ही गेंद पर सिफर के स्कोर पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। इसके बाद बिल एथे ने अट्ठावन रन सबसे ज्यादा स्कोर किया। इंग्लैंड हदफ के करीब था जब कप्तान माइक गैटिंग पैंतालीस गेंदों पर इकतालीस रन बनाकर रिवर्स स्वीप खेलते हुए कैच आउट हो गए। यहाँ गैटिंग और एथे के दरमियान तेरह ओवर्स में उनहत्तर रन की बढ़ती हुई शराकत का खात्मा हुआ। एलन लैम ने भी पचपन गेंदों पर पैंतालीस रन की शानदार इनिंग्स खेली, लेकिन ये बेसूद रही क्योंकि इंग्लैंड के लिए मतलूबा रन रेट बढ़ने लगा और इंग्लैंड को आखिरी ओवर में जीत के लिए सत्रह रन दरकार थे, मगर इंग्लैंड का चैंपियन बनने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर न हो सका और उसे सात रन से शिकस्त हुई। ऑस्ट्रेलिया ने पहली बार वर्ल्ड चैंपियन का ताज अपने सर पर सजाया। Australian opener doctor David Boon को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया और क्रिकेट का ये अजीम शान मेला कामयाबी से इख्तिताम पर पहुंचा।
मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए KhabarWala के साथ।